Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। INSURANCE Vs INVESTMENT को हम बात करने वाले हैं यहाँ पे, लेकिन ये बात आपको कोई नहीं बताएगा। अगर आप कोई insurance लेने जाते हो और investment करने जाते हो तो उनके बीच में जो एक्चुअल डिफरेंस है, क्योंकि जो बेचने वाला है उसका कुछ ना कुछ फायदा जुड़ा होता है, चाहे वो insurance बेचे या investment के लिए आपको कोई स्कीम बेचे। लेकिन क्या कभी आपने थोड़ा सा मेहनत करी है? अगर आपने कभी थोड़ा सा मेहनत नहीं करी, अगर करी है तब भी मैं कहूँगा आप इस वीडियो को देखिए, इससे आपकी मेहनत में मैं कहूँगा और सुधार आ सकता है। और साथ के साथ अगर नहीं करी तब तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब INSURANCE Vs INVESTMENT, मैं ये बात आपको क्यों कह रहा हूं, इंडिया के अंदर फाइनेंशियल लिटरेसी की बहुत बड़ी कमी थी, आज भी मैं कहूंगा है, और आने वाले टाइम पे वो धीरे-धीरे, अभी के टाइम के हिसाब से भी देख, देखा जाए तो धीरे-धीरे इंप्रूव हो रही है। लेकिन इस इंप्रूवमेंट में ये INSURANCE Vs INVESTMENT की जो लड़ाई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होता कि वो करने क्या जा रहे हैं। वो क्या कहते हैं, insurance करते हैं, लेकिन उनको एक्सपेक्टेशन होती है रिटर्न्स की। तो यहीं पे ही यही कमजोरी आपकी पकड़ी जाती है और यहां पे आप हो जाते हो धराशाही। समझ रहे हो इस बात को? यहीं पे आप पकड़े जाते हो, यहीं पे आपका लूप होल है। दूसरा और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपके साथ शेयर करूंगा, insurance बेचा जाता है, एक आपने सुना होगा नेटवर्क मार्केटिंग, वही मॉडल insurance बेचने में लगाया जाता है। जो एजेंट्स होते हैं वो सबसे पहले किसको टारगेट किया जाता है? अपने रिलेटिव्स को, फैमिली मेंबर्स को, इनके थ्रू। फिर आप मना नहीं कर सकते। नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर भी यही सारी चीजें चलती है। अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव्स में, कलीग्स में, इसमें इनको टारगेट किया जाता है, आप मना नहीं कर सकते, आप फंस जाते हो। चलिए एग्जाम्पल लेंगे, साथ में डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। जस्ट एक एग्जाम्पल LIC की पॉलिसी का ही ले लेते हैं। आज तक आपने देखा होगा कभी आपके फादर या फिर ग्रैंडफादर, इन्होंने LIC की पॉलिसी, पहले के टाइम पे इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं होती थी, तो फिर LIC की पॉलिसी के ऊपर फोकस रहता था और LIC की पॉलिसी उस टाइम पे ले ली तो किस तरीके से ली होती है, इसी तरीके से बड़े-बड़े लोगों को टारगेट किया जाता था कि किस तरीके से आपको insurance बेचा जाए और आपको डर के नाम पे और साथ में investment को चिपका के चीजें बेची जाए। क्या आपने इनका अंतर समझा? और एक बार आप घुस गए तो फिर आप निकल नहीं सकते, क्योंकि जो पैसा आपने दिया है <clears throat> वो भी आपको पूरा नहीं मिलता अगर आप चीजें बीच में बंद कर देते हो। उसमें भी कुछ परसेंटेज लाइक थर्टी परसेंट के अराउंड आपका पैसा काट लिया जाता है, वो भी जो सम आप जमा कर चुके हो उसका भी।
आपको कह रही तो बहुत ही खतरनाक चीज है, तो मतलब आपको चक्रव्यूह में फंसा दिया जाता है, फिर आपको निकलने नहीं दिया जाता। अब आप फंस गए, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना insurance के काम के ना investment के काम के, कहीं के नहीं रहे। अगर आप निकलना चाहते हो तो नहीं निकल सकते। अब आप कहोगे यार इसका सॉल्यूशन क्या है, तो मैं आपके लिए एक बेसिक, एक बेसिक एक्शन लेके आया हूं ताकि आप इसको समझो। मैंने थोड़ा सा मेहनत यहाँ पे कर रखी है, इस मेहनत को तसल्ली से समझना बहुत काम की चीज़ है। देखिए हम यहाँ पे एजुकेशन अवेयरनेस के लिए काम कर रहे हैं, कोई insurance पॉलिसी नहीं बेच रहे हैं, ना कोई investment पॉलिसी बेच रहे हैं। इसको समझें, ये आपके काम की चीज़ है। मान लो यहाँ पे मंथली में, मंथली में आपने पांच हजार रुपये महीने के हिसाब से कोई insurance लिया, ठीक है, कोई LIC की पॉलिसी ली, अलग-अलग पॉलिसी ले लीजिए। मान लीजिए, मान लीजिए आपने LIC की अलग-अलग पॉलिसीज ले ली, हजार हजार रुपए की, दो दो हजार रुपए की, कुछ अपने बच्चों की, कुछ अपने नाम की, कुछ वाइफ के नाम की, कुछ हस्बैंड के नाम की, इस तरीके से ले लिया आपने, पांच पॉलिसीज आपने ले ली अलग-अलग करके हजार हजार रुपए के हिसाब से, और टोटल आपका फाइव थाउजेंड पर मंथ का जाता है LIC को। डेफिनेटली बहुत सारी मिडिल क्लास फैमिली में होगा जो कि LIC में फंसे होंगे, उनका जाता होगा। मैं अभी LIC को बुरा भी नहीं कह रहा हूँ इस टर्म में, ठीक है, कहीं पता चले मुझे कि भाई LIC नहीं, कोई भी पॉलिसी में कहूंगा, कोई insurance पॉलिसी है, एग्जाम्पल है LIC, सबके लोग जानते हैं। अब ये आपका साठ हजार रुपये का पूरे ईयर का बारह महीने का आपका प्रीमियम हो गया, ठीक है। अभी एक एग्जाम्पल के लिए मैं जस्ट 2010 में मान लो आपने एक पॉलिसी ली और उसके एंड पे आपने साठ हजार का प्रीमियम उनको दे दिया। अभी मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसका कितना रिटर्न था, ठीक है, LIC की पॉलिसी की बात हो रही है। अब LIC की पॉलिसी का जो एवरेज रिटर्न होता है वो अगर आप देखो, अभी insurance को आप नहीं देख रहे, अभी खाली उसकी investment वाले पोर्टफोलियो को देख रहे हैं। LIC की पॉलिसी का आगे अगर अभी आप देखोगे ना लास्ट तक जाके जब कंपैरिजन देखोगे तो आप शॉक हो जाओगे कि आप कर क्या रहे हो, कितनी बड़ी गलती आप कर रहे हो। अब LIC की पॉलिसी का जो एवरेज रिटर्न होता है वो मैं ये कहूंगा छह परसेंट से लेके आठ नौ परसेंट के अराउंड तक होता है। आप खुद देख लीजिए, अगर बड़ा होता है तो यहाँ पे कैलकुलेशन हम चेंज कर देंगे, देखिए। लेकिन ये इतना होता है investment का रिटर्न। और insurance में वो सम एश्योर्ड के नाम पे कभी तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, दस साल, भगवान ना करे कुछ ऐसा हो, अगर आपको कुछ ऐसा होता है तो आपको इतना सम दे दिया जाएगा। लेकिन अब जरा तसल्ली से समझते हैं। मान लो अब यहाँ पे अभी सबसे पहले बेस्ट अपॉर्चुनिटी मैं एक बात कर रहा हूं कि आपने कोई ELSS का फंड ले लिया जो कि पंद्रह परसेंट के हिसाब से रिटर्न आपको देता है। कितना देता है? पंद्रह परसेंट पर ईयर के हिसाब से रिटर्न देता है। अब पहले इसको देखिए, फिर इसमें हम LIC की पॉलिसी का रिटर्न फिट करेंगे, फिर डिफरेंस आप देखोगे, आप शॉक हो जाओगे। देखिए अब आप कहोगे यार पंद्रह परसेंट का कैसे कह रहे हो, कभी भी आप LONG TERM INVESTMENT की बात आती है ना, जब ELSS के फंड जहां पे आप टैक्स भी सेव कर रहे हो, सबसे सेफ पोजीशन में उसको ही लेता हूं, सबसे सेफ। क्यों? क्योंकि वहां पे टैक्स भी बचता है। अगर आपको ना कहो ना कहो तो मैं कहूंगा जो भी आपका एनुअल प्रीमियम है उस पर आप एटलीस्ट, चाहे आप दस परसेंट ब्रैकेट में हो, चाहे पंद्रह परसेंट ब्रैकेट में हो, या तीस परसेंट के ब्रैकेट, बीस परसेंट के ब्रैकेट में, तीस परसेंट के ब्रैकेट में हो, जैसा भी हो, मैंने एक एवरेज अगर मैं पंद्रह परसेंट के ब्रैकेट में अभी लेता हूं तब भी आप नौ दस हजार के अराउंड अपना जो है टैक्स जो है सेव कर ही लेते हो उससे, ठीक है।
अब मैं यहाँ पे ऑल्दो अब आप कहोगे ये देखिए कहाँ इतना रिटर्न मिलता है, देखिए अब ये देख सकते हो आप क्लियरली, ये आपके ELSS के फंड है अलग अलग टैक्स सेवर का, जिनका 10 ईयर का एवरेज रिटर्न आप देख सकते हो। मैं 2 साल, 1 साल, 5 साल नहीं, 10 ईयर, क्योंकि इसमें ज़्यादा फ्लक्चुएशन जो भी होता है उसका ज़्यादा असर एकदम नहीं पड़ता। तो देखिए 19%, 17%, 18, 17 अलग अलग ये फंड फंड्स है। 15% ये 10-10 ईयर के रिटर्न में देख रहा हूँ, 15%, 16%, 20%, 14%, ये देखिए देख रहे हो आप, हर किसी में अगर आप देखोगे तो ऑन एन एवरेज 15% से ऊपर ही है। तो इसीलिए मैंने कम से कम यहाँ पे लेने की कोशिश करी, थोड़ा सा अगर आपको लगे तो ये हमने कितना ले लिया, ऑलमोस्ट 15% का एक फंड का रिटर्न लेके लिए। अब जरा कैलकुलेशन को समझने की कोशिश करते हैं। अब कैलकुलेशन को जब आप समझोगे, जरा तसल्ली से देखिए, फर्स्ट ईयर मान के चलो 60,000 आपका premium at the end of first year 2010 के एंड में आपका यहाँ पे जो है जमा हुआ। अब नेक्स्ट ईयर के एंड में अगर आप देखोगे फिर से 60,000 आपने जमा किए, देखिए टोटल मिला के ये 60,000 पहले जो कैरी हुआ, ये नेक्स्ट ईयर का कैरी टोटल 1,20,000 आपका फंड एडेड हो गया। और उसके बाद अब हम रिटर्न कैलकुलेट करते हैं 15% के हिसाब से इसका 18,000 टोटल हो गया आपका 1,38,000। अब यही 1,38,000 कैरी फॉरवर्ड यहाँ पे नेक्स्ट ईयर में हम कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, फिर उसमें 60,000 का आपका ये सम जुड़ा, फिर इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट इस तरीके से जोड़ते हुए हम आगे बढ़ते गए। एक बेसिक कैलकुलेशन किया है कि भाई कोई अलग से कैलकुलेशन नहीं है, कोई फॉर्मूला ऐसा कोई अलग से नहीं, बेसिक कि जो भाई आपका एडेड होते गया उसके 15% के एवरेज रिटर्न के हिसाब से हम देख रहे हैं कि कितना यहाँ पे बनता है। तो POWER OF COMPOUNDING इसको कहते हो। और फर्स्ट पहले 10 साल के अंदर जो आप देखोगे ना, खाली सम आपका अकुमुलेट होता है, कोई ज्यादा, ये देखिए टोटल कितना आपका जमा होगा अगर पहले 10 साल के एंड में देखोगे तो टोटल ये हुआ आपका टेन इंटू सिक्सटी थाउजेंड आपका 6 लाख रुपया जमा हुआ। लेकिन ओवरऑल रिटर्न की अगर बात करो तो ये 16 लाख के, 13 लाख, 14 लाख के अराउंड पहुंच जाता है। LIC में अगर आप LIC या कोई भी insurance पॉलिसी में अगर आप 10 ईयर के एंड में बंद कर देते हो चीजें, आपने 20 साल की पॉलिसी ली, आप, आप तो घाटे में चले गए, चले गए कि नहीं चले गए। और यहाँ पे आप 3 साल बाद भी बंद कर सकते हो, आपको अपना पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जितना आपका रिटर्न कैलकुलेट हुआ था वो भी मिलेगा। अभी insurance को हम अलग ब्रैकेट में कैलकुलेट करेंगे, उसको समझेंगे। लेकिन आप देखिए ग्यारहवें साल में, ग्यारहवें साल में 2020 में अगर आप देखोगे, ये आप देखिए टोटल सम आपका ये जुड़ा यहाँ पे और ओवर कितना हो गया 16 लाख। जैसे कि मैंने आपको कहा कि पहले 10-11 साल जो है वो आपके एक्युमुलेशन के हैं, आपको POWER OF COMPOUNDING आगे आने वाले टाइम पे दिखेगा। और अगर सिमिलरली आप देखो इस 10 साल के अंदर, 10 से 11 साल के अंदर आपने 1 लाख रुपए आपने जितने यहाँ पे लगाए थे, 6 लाख 7 लाख रुपए जो भी आपका सम जितना आपने जमा किया उसमें ऑलमोस्ट 15% के हिसाब से आपने 1 लाख के अराउंड जो है वो अपना टैक्स भी बचा लिया। अब आप सोचिए, अब आपको कह ये भी बहुत अच्छी बात है ये तो, क्योंकि ये 80C में आते हैं ELSS FUNDS, जिनके हिसाब से मैं कैलकुलेशन आपको दिखा रहा हूं। अब आपने ये पहली कैलकुलेशन देखी, अब यही चीज कुछ भी नहीं किया है, कैलकुलेशन बिल्कुल बेसिक है, सिंपल कैलकुलेशन रखी गई है। और आप 20 साल के एंड पे देखिए, इक्कीसवें साल में अगर आप देखोगे तो आपके पास टोटल पैसा जमा हुआ हो जाता है 80 लाख विद रिटर्न, और आपकी जो टोटल जो आप, आपका पैसा जो जमा था, जो आपने जमा किया है, उसका कंट्रीब्यूशन है सिक्स इंटू ट्वेंटी। आपको गया ये तो बहुत ही कम है, समझ रहे हो। बीस इंटू छः आप कहोगे छः दूना बारह होता है, आपने मतलब यहाँ पे बारह से तेरह लाख के अराउंड जमा किया है और टोटल आपका मैं कहूँगा सीधे दो लाख के अराउंड उसमें टैक्स भी आपने बचत करी है और साथ में आपका पैसा हो गया अस्सी लाख। क्या आपने सुना कि इस तरीके से आपको किसी insurance पॉलिसी जिसको आप investment की तरह लेते हो उसमें इतना रिटर्न मिलता है? हम तो यहाँ पे एवरेज रिटर्न और मिनिमम रिटर्न की बात कर रहे हैं पंद्रह परसेंट के हिसाब से। अब आप इसको बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो। चलिए अब मैंने आपको कहा ना जो आपका यहाँ तक बैलेंस हो गया हो गया, लेकिन जो एक्चुअल पैसा आपको मिलेगा वो मिलेगा बीस से तीस साल के अराउंड में। अब आप देखिए कि किस तरीके से चमत्कार होता है, क्योंकि आपका जो यहाँ पे सम था, जो जमा पैसा था वो बहुत हो चुका है, वो सत्तर अस्सी लाख हो चुका है। अब जो रिटर्न मिलेगा वो खतरनाक होगा, वो सीधे करोड़ों में जाएगा। अब क्लियरली देखिए जब ये कैरी फॉरवर्ड होके आगे यहाँ पे आएगा, फिर साठ हजार और इसमें जुड़े और धीरे धीरे करके अब ये सीधे नब्बे, उसके बाद आगे देखोगे आप ये सीधे देखिए एक करोड़, एक करोड़ चौबीस, एक करोड़ चौवालीस, एक करोड़ छियासठ और ये बढ़ता बढ़ता आगे कहाँ चला गया, दो करोड़ पचपन लाख तक, और तीस साल में ये तीन करोड़ तक पहुंच गया। और इकतीसवें साल में ये जब आपने पैसा नहीं दिया इकतीसवें साल में इसको कल आगे जो है कंटिन्यू रखोगे तो आप कहोगे ये गया सीधे सीधे ऑलमोस्ट साढ़े तीन करोड़ के हिसाब से। आप कहोगे ये हो क्या रहा है, जरा समझिए। यहाँ पे हमने बिल्कुल बेसिक और उसमें से आपने तीन ऑलमोस्ट दो लाख सत्तर हजार रुपये टैक्स में बचाए, इनकम टैक्स में बचाए, और साथ में ये कैलकुलेशन, लेकिन आपने जमा कितना किया over the period of thirty year, आपने अट्ठारह लाख जमा किए और ये आपका रिटर्न है। आप कहोगे वाह इतना रिटर्न मिल सकता है तीन से चार करोड़ रुपए, क्या insurance पॉलिसीज आपको इतना रिटर्न देती हैं अगर आप उनको investment पर्पज से देखते हो तो? बिल्कुल नहीं। तो इसीलिए मैं आपको कहूंगा कि investment और insurance को मैं नहीं, आप खुद रिसर्च कीजिए, आपको और डिटेल में पता लग जाएगा, अलग रखिए। इसी के ठीक विपरीत अगर मैं आता हूं किस पे, LIC के रिटर्न पे। अब हम LIC के यहाँ पे रिटर्न चेंज कर देते हैं और इसको रख देते हैं एवरेज सात परसेंट का, zero point zero seven percent का इसको रख देते हैं कैलकुलेशन। अब आपकी पूरी कैलकुलेशन बदल जाएगी और आप कहोगे ये हो क्या रहा है। अब जरा बदली हुई कैलकुलेशन के साथ डेटा को देखिए और समझिए। हमने सात से छः से नौ परसेंट का अराउंड रिटर्न माना जाता है insurance पॉलिसीज में जनरली। तो आप देखिए पहले दस साल में आपने छः लाख जमा किए, आपका रिटर्न कितना टोटल, जैसे मैंने कहा ये एक्युमुलेशन पीरियड होता है, तो टोटल आपके दस लाख यहाँ पे हुए इन इंटरेस्ट के साथ जो आपका रिटर्न ऑन इंटरेस्ट investment आपको मिला यहाँ पे, तो इतने हो गए दस लाख आपके। तो आगे अगर आप चलते रहोगे, जैसा कि यहाँ पे अगर आप देखोगे पंद्रह परसेंट के हिसाब से सीधे हमारे स्टार्टिंग में सिक्सटीन लाख के अराउंड हो चुके थे। तो आगे देखिए नेक्स्ट में क्या हुआ। नेक्स्ट में जब आप देखोगे यहाँ पे जो सिचुएशन अब आगे कैलकुलेशन जो है उसी हिसाब से चलती जा रही है। देखिए ये हमारे पास इक्कीस साल के एंड में जहां अस्सी लाख थे, यहाँ पे कितने मात्र ट्वेंटी एट लाख।
क्योंकि हमने insurance और investment को क्लब कर दिया, इसीलिए ये सारी चीजें इतना फर्क आपको दिख रहा है, बल्कि डबल, इससे डबल से भी कहीं ज्यादा वहां पे आपको देखने को मिलेगा। और यहां पे देखिए हमारे पास पूरा मात्र और मात्र 60 लाख हुए 30 साल के एंड में, जो कि हमारे पास, जो कि हमारे पास 15% वाले एक लॉन्ग टर्म ELSS fund में हुआ था। 15% मिनिमम 15% जो हमें दि-, आपको दिखाया, इसलिए मैंने डाटा उसके हिसाब से 60 लाख, और वहां कितना था 3 करोड़ से ऊपर। आप कहोगे यार ये हैरानी वाली बात है। फिर से अगर आपने फिर नहीं देखा तो मैं आपको यहाँ पे कैलकुलेशन फिर चेंज कर देता हूँ, आप देख लीजिए, जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। ये देखिए अब आप सीधे 3 करोड़ के अराउंड, और वहां कितना था, वहां आपको क्या रहा तो बहुत ही बढ़िया, ये देख रहे हो ओवरऑल पिक्चर किस तरीके से 3 करोड़ के अराउंड, और वहां पे सिचुएशन काफी अलग। तो ये समझिए जरा कि सिचुएशन कैसी हो रही है। एट द एंड ऑफ अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो ये 3 करोड़ 40 लाख के अराउंड है, जो कि वहां पे मात्र 60 लाख है। अब आपको यार ये तो बहुत ही अलग है। अब आप देखिए ये खाली investment पर्सपेक्टिव से अभी आपने क्या किया, चीजें अलग कर दी। अब जब चीजें आपने अलग कर दी तो ये मान के चलिए भाई insurance का क्या हुआ, वो तो बहुत ही जरूरी चीज है। तो insurance में आपने एक काम किया, और वो काम क्या किया जरा देखिए अब आप। और बात करते हैं insurance एक, 1 करोड़ के TERM INSURANCE के बारे में। आज की डेट यानी कि 2021 के हिसाब से आप सोचोगे तो 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, मतलब एक मिनिमम अगर मैं देखूं तो 12,000 से 15,000 के बीच में इजीली आपको 1 करोड़ का TERM INSURANCE, बल्कि इससे कम ही ही अवेलेबल होगा TERM INSURANCE। भगवान न करे कुछ ऐसा हो, अगर आपको कुछ हो जाता है तो एटलीस्ट आपको पैसा तो चाहिए, जो आपके फाइनेंशियली आपके ऊपर डिपेंडेंट हैं उनको तो पैसा चाहिए। तो एटलीस्ट जनरली आपने सैलरी के हिसाब से, अपने पैकेज के हिसाब से और अपनी मैं कहूँगा अर्निंग के हिसाब से आप देखते हो कि फैम-, फैमिली को उस तरीके से फाइनेंशियली सिक्योर किया जाए, तो इस हिसाब से आप एटलीस्ट 1 करोड़, 1.5 करोड़, 2 करोड़ या 50 लाख इस तरीके से आप insurance लेते हो। तो अब आप जब insurance और investment को क्लब कर देते हो ना, तो आप इस 1 करोड़ के TERM INSURANCE के लिए लायक रह जाते हो, ना आप रिटर्न के लायक रह जाते हो, तो आप कहीं के नहीं रह जाते अगर आप दोनों को क्लब कर देते हो। तो सबसे बेस्ट चीज ऐसी है कि भाई आप दोनों को अलग कर दो, अलग कर दो। अगर मैं कहूँगा कि यहाँ पे आप जो है 7,000 के हिसाब से देखिए, यहाँ पे अगर आप, अ, 5,000, जैसे यहाँ पे हमने 5,000 लिया, मान लो आप 6,000 पर, पर मंथ मैं कहूँगा कि हिसाब से अगर अलग अलग फैमिली मेंबर्स का जो भी है पूरा INSURANCE INVESTMENT क्लब कर रहे थे, तो उसमें 1000 रुपये निकाल के जो डिपेंडेंट जो अर्निंग बंदा है उसके नाम पे आप सीधे सीधे आप वहां पे मैं कहूंगा एक TERM INSURANCE ले लीजिए, एक नहीं तो 2 फैमिली मेंबर्स के नाम पे TERM INSURANCE ले लीजिए, 2000 निकाल लीजिए। फिर भी अगर आप देखोगे, अगर यहाँ पे एनुअली 60,000 से कम कर देता हूं मैं आपका, ये मान के चलता हूं कि आपने मात्र और मात्र यहाँ पे 5,000 नहीं बल्कि 3,000 आपने investment में रखा, 2,000 आपने TERM INSURANCE में 1-1 करोड़ के 2 ले लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कितना रहेगा आपका 36,000, ट्वेल्व इंटू थ्री थाउजेंड, छत्तीस हजार रुपये हो गया। और उसके हिसाब से कैलकुलेशन देखोगे तो आप खुद देखिए एट द एंड ऑफ 10 ईयर आपको ऑलमोस्ट दस लाख के अराउंड आपका रिटर्न है। बीस साल में आपका जो रिटर्न है वो पचास लाख के अराउंड है और पूरे तीस इकतीस साल में आप देखिए बिल्कुल दो करोड़ ये फिर पहुंच गया, जो कि पांच हजार के हिसाब से कितना था, साढ़े तीन करोड़। तो आप देखिए ओवरऑल अब आप अगर आप क्लबिंग करके चलते हो तो कितना डिफरेंस है और ये सारी चीजें हैं। फॉर्मूला कुछ नहीं है, देखिए फिर से रिपीट करूंगा, फॉर्मूला कुछ नहीं है, हम प्रीमियम को ऐड करते गए, उस प्रीमियम टोटल के हिसाब से पंद्रह परसेंट का कैलकुलेशन करके वही चीज हमने आगे कैरी फॉरवर्ड करके अलग अलग ईयर्स के बेसिस पे किया है। ऐसा नहीं कि कोई बिल्कुल ऐसा जादू की छड़ी वाला फॉर्मूला लगा दिया, कुछ नहीं है, बेसिक है। और साथ के साथ TAX SAVING तो आपकी हो ही रही है, क्योंकि यहाँ पे छत्तीस हजार के हिसाब से भी आप टैक्स बचाओगे और ओवरऑल आप एक लाख बासठ हजार का इसमें भी टैक्स बचाओगे। टोटल आपने पैसा जो जमा किया वहां पे, यहाँ पे दस लाख है, उसमें भी एक लाख बासठ हजार तो आपने इनकम टैक्स भी बचा लिया आपको। यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और टर्म, TERM INSURANCE को आपने क्या कर दिया, अलग कर दिया। जरा सोचिए इस बात को, एक बार फिर से सोचिए, कभी भी insurance और investment को क्लब नहीं करना है, क्योंकि दोनों के फायदे खत्म हो जाते हैं और आप फंस जाते हो। अब इसके ऊपर आपका काम है, आपका होमवर्क है, देखिए इसको समझिए और कमेंट के थ्रू हमें भी बताइए कि भाई क्या ये सही चीज है insurance और इन, अ, investment को क्लब करना। ये देखिए, चलिए फिलहाल वाइंड अप करते हैं इस वीडियो को। उम्मीद करते हैं इस एक्सेल के माध्यम से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। हमने जो बात आप तक पहुंचाने की कोशिश करी आपको समझ जरूर आई होगी और आप अपने एंड पे भी इस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हो, आप अपने एंड पे भी इस तरीके से चीज़ों को समझ सकते हो। चाहे आप महीने का एक हज़ार भी लगा रहे हो ना, तो वो भी आपको बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देता है एक हज़ार के हिसाब से, और बहुत ज़बरदस्त रिटर्न मैं कहूँगा। आप कैलकुलेट करके देख लीजिए, यहाँ पे एक हज़ार भी आपको बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देता है। ज़रा देखिए किस हिसाब से कहाँ तक ये गया। देखिए एक हज़ार महीने का भी आपको at the end of thirty year almost सत्तर लाख रुपए दे रहा है, पैंसठ से सिक्सटी सेवन लाख रुपीज। जरा सोचिए एक हज़ार रुपये महीने। तो investment और insurance को कभी भी क्लब नहीं करना। ये देखिए एक हज़ार आपका यहाँ पे सिक्सटी सेवन लाख आपको दे रहा है और TERM INSURANCE एक हज़ार महीने में वहां पे आपके आ रहे हैं। चलिए देखिए वाइंड अप करता हूं वीडियो को। बिल्कुल मिनिमम अमाउंट हमने लिया एक हज़ार रुपये महीना और वही वहां पे हमने लिया TERM INSURANCE में। अब चीजें आपको समझ जरूर आ गई होंगी। फाइनेंशियल लिटरेसी की तरफ जाइए, अपने फैमिली मेंबर्स और सर्कल में, फ्रेंड सर्कल में समझाइए लोगों को, और कभी भी हो इस तरीके से मल्टी, मैं कहूँगा ये नेटवर्क मार्केटिंग वाली चीज़ों में ना फंसे, अपने फायदे को देखें, समझें। रिटर्न्स, insurance, कहीं ऐसा नहीं कि आप कहीं की नहीं रहे, ऐसी सिचुएशन में नहीं फंसे, क्योंकि जब आप फंस जाते हो फिर निकल नहीं पाते हो। And thank you, thank you for watching the video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.